Hi everyone, this is Dr. Sonal Srivastava. Welcome back to my channel. दोस्तों, आज अपने इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फिल्म My Beautiful Laundrette की समरी की। लेकिन इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपसे है एक request, please like, share and subscribe my channel. आप सब्सक्राइब करते हैं तो हमारी हिम्मत बढ़ती है। चलिए अब बढ़ते हैं वीडियो में फिल्म की समरी की तरफ। दोस्तों, My Beautiful Laundrette ईयर 1985 की एक British फीचर फिल्म है जिसकी पटकथा लिखी थी Hanif Kureishi ने और निर्देशित किया था Stephen Frears ने। ये कहानी London में रहने वाले एक युवा Pakistani प्रवासी Omar की है। प्रवासी यानी कि इमिग्रेंट्स, यानी कि वो लोग जो किसी देश से आकर दूसरे देश में बस जाते हैं। ये कहानी Omar और उसके पुराने दोस्त Johnny से उसकी दोबारा मुलाकात और फिर उनके बीच में होने वाले गे रोमांस पर केंद्रित है। साथ ही फिल्म में प्रवासी नागरिकों के साथ होने वाले भेदभावों, Pakistani और अंग्रेजी समुदाय के सदस्यों के बीच संबंधों को भी बखूबी दर्शाया गया है। Omar की भूमिका फिल्म में Gordon Warnecke ने निभाई है और एक सड़क के गुंडे और Omar के प्रेमी Johnny का किरदार निभाया है Daniel Day-Lewis ने। British Film संस्थान ने My Beautiful Laundrette को 20वीं सदी की 50वीं सबसे बड़ी British फिल्म का दर्जा दिया है। दोस्तों, Omar अली 1980 के दशक में वर्ड्सवर्थ क्षेत्र में रहने वाला एक युवक है। उसके पिता हुसैन, जो कभी मुंबई में एक प्रसिद्ध वामपंथी पत्रकार थे, अब London में रहते हैं। लेकिन ब्रिटेन की सोसाइटी और इसकी अंतर्राष्ट्रीय राजनीति, पॉलिटिक्स को बहुत करीब से देखने के बाद इससे नफरत करने लगते हैं। इसी असंतोष, इसी डिससेटिस्फैक्शन की वजह से वो शराब के नशे में डूब चुके हैं और इसलिए अब Omar को उनका ध्यान रखना पड़ता है। वहीं दूसरी तरफ Omar के चाचा नासिर एक सफल बिजनेसमैन हैं और Pakistani कम्युनिटी के एक्टिव मेंबर हैं। हुसैन ने एक दिन अपने भाई नासिर को बुलाया और उससे Omar को अपने पास कोई नौकरी देने के लिए कहा। साथ ही मजाक में Omar के लिए कोई लड़की ढूंढने के लिए भी कह दिया। नासिर ने Omar को अपने एक गैराज में कार धोने की नौकरी दे दी, लेकिन थोड़े ही समय में नासिर ने Omar की कार्यकुशलता को, उसकी एफिशिएंसी को, उसकी व्यापारिक समझदारी और महत्वाकांक्षा को परख लिया, क्योंकि नासिर एक स्मार्ट बिजनेसमैन था। नासिर ने Omar को अपना एक पुराना launderette दिया संभालने के लिए और ये जिम्मेदारी उसने इसलिए दी क्योंकि उसका ये launderette नुकसान में चल रहा था और उस नुकसान को फायदे में बदलने का काम अब Omar का था। अपने चाचा नासिर के गैराज में Omar की मुलाकात अपनी कम्युनिटी के कुछ अन्य सदस्यों से होती है, जैसे कि तानिया, जो कि नासिर की बेटी है, नासिर की एक अंग्रेज प्रेमिका रेचल और नासिर का बिजनेस पार्टनर सलीम, जो कि ड्रग्स की तस्करी करता है। सलीम हवाई अड्डे से ड्रग्स लाने के काम पर Omar को लगा देता है। उसी रात जब Omar सलीम और उसकी पत्नी को कार से घर छोड़ने जा रहा होता है तो उन तीनों पर सड़क के गुंडे हमला कर देते हैं। इन गुंडों का लीडर है Johnny, जो कि दरअसल Omar के बचपन का दोस्त है।
Omar Johnny को अपने साथ काम करने के लिए कहता है, जिससे Johnny को एक बेहतर जीवन जीने का मौका मिले, साथ ही उनकी पुरानी दोस्ती की फिर से शुरुआत हो। Johnny गुंडागर्दी छोड़कर नौकरी करने का फैसला करता है और यहाँ से वो एक रोमांटिक रिश्ते की शुरुआत फिर से करते हैं, जो शायद स्कूल छोड़ने के बाद खत्म हो गया था। स्कूल में दोनों के बीच में रोमांटिक रिलेशनशिप था ही, ऐसा कोई क्लियर इंडिकेशन फिल्म में नहीं है, लेकिन ऐसा ऑडियंस अज्यूम कर लेती है। Omar और Johnny साथ में काम करने लगते हैं, लेकिन launderette चलाने के लिए जितना पैसा उन्हें चाहिए उनके पास उतना पैसा है नहीं। पैसों की कमी को पूरा करने के लिए Omar और Johnny सलीम की एक ड्रग्स डिलीवरी ना करके खुद वो ड्रग्स बेच देते हैं। एक दिन नासिर अपनी प्रेमिका रेचल के साथ launderette आता है। वो दोनों launderette में एक साथ डांस करते हैं। वहीं Omar और Johnny को भी पीछे के कमरे में रोमांस करते दिखाया जाता है। इस सीन को दिखाने की मंशा ये थी कि प्रेम का स्वरूप एक समान ही होता है, चाहे वो ऑपोजिट जेंडर के लोगों के बीच हो या सेम जेंडर के। launderette के इनॉग्रेशन के मौके पर एक पार्टी होती है। यहाँ नासिर की बेटी तानिया उसकी प्रेमिका रेचल को अपमानित करके कहती है कि उसे उन दोनों के अवैध संबंधों के बारे में सब पता है। इतनी इंसल्ट के बाद रेचल नासिर से कहती है कि नासिर ने उसका अपमान करने के उद्देश्य से ही उसे इनवाइट किया था और नासिर के लाख मनाने के बावजूद रेचल नाराज होकर वहां से चली जाती है। बाद में उसी रात शराब के नशे में Omar तानिया को प्रपोज करता है, क्योंकि उसे पता है कि उसके और Johnny के संबंधों को समाज स्वीकार नहीं करेगा। तानिया Omar से शादी करने के लिए तैयार तो है, लेकिन इस शर्त पर कि Omar उसे भगा ले जाने के लिए ढेर सारा पैसा इकट्ठा करे। यही पार्टी में सलीम, जिसके ड्रग्स की डिलीवरी ना करके खुद Omar ने वो ड्रग्स बेचकर पैसा अपने पास रख लिया था, उसने Omar से कहा कि वो इतने दिनों से Omar पर नजर रखे हुए था और अब उसे अपने पैसे वापस चाहिए। इधर Omar के पिता हुसैन देर रात तक रुकते हैं। उन्हें Omar और Johnny के बारे में पता चल गया था, इसलिए वो Johnny से कहते हैं कि Johnny Omar को कॉलेज जाने के लिए मना ले, क्योंकि उन्हें अपने बेटे का भविष्य खराब दिख रहा था। Omar अपने व्यवसायों में निवेश कराकर सलीम की ब्लैक मनी को व्हाइट मनी में कन्वर्ट कराने का मौका देता है और नासिर के एक दोस्त के दो launderette खरीदने का फैसला करता है। सलीम Johnny और Omar को एक प्रॉपर्टी दिखाने ले जाता है। रास्ते में उसे Johnny के गिरोह के British गुंडे दिखते हैं। इनसे सलीम चिढ़ता है, इसलिए वो उन्हें कुचलने की कोशिश करता है और उनमें से एक को घायल भी कर देता है। इसी बीच रेचल को त्वचा रोग हो जाता है, स्किन एलर्जी, जो कि रेचल को लगता है कि नासिर के पत्नी के किसी शाप की वजह से हुआ है, इसलिए रेचल नासिर से अलग होने का फैसला लेती है। अगले दिन तानिया ने launderette जाकर Johnny को बताया कि वो घर छोड़कर जा रही है और वो चाहती है कि Johnny उसके साथ चले। Johnny तानिया का ऑफर ठुकरा देता है और उसके साथ चलने से मना कर देता है। यहाँ वो तानिया को सच्चाई बताता है कि वो और Omar लव रिलेशनशिप में है। तानिया बिना कुछ कहे ही वहां से निकल जाती है।
इधर वो गुंडे जिन पर सलीम ने गाड़ी चढ़ाने की कोशिश की थी, वो सलीम से बदला लेने की फिराक में थे और घात लगाकर बैठे थे। जब सलीम Launderette आया तो उन सब ने उसकी कार तोड़ डाली। सलीम कार से निकलकर जब बाहर भागने लगा तो उन सब ने उस पर हमला बोल दिया। Johnny ने यह सब देखा तो वो तुरंत गुंडों को रोकने और सलीम को बचाने के लिए भागा। हालांकि वो सलीम को बिल्कुल भी पसंद नहीं करता था। वो बदमाशों का ध्यान अपनी तरफ आकर्षित करता है जिससे सलीम भाग सके। वो बदमाश सलीम को छोड़कर उसे मारने लगते हैं। Johnny उनसे लड़ने की कोशिश भी नहीं करता, तो वे उसे तब तक बुरी तरह पीटते हैं जब तक कि Omar वापस नहीं लौटता और उन सबको मार के नहीं भगाता। वो बदमाश जाते जाते Launderette में भी तोड़फोड़ करके भागते हैं। नासिर अपने भाई हुसैन से मिलने जाता है। दोनों अपनी अपनी विफलताओं पर चर्चा करते हैं और आखिर में वो ये तय करते हैं कि अब केवल Omar का भविष्य ही मायने रखता है और उन्हें अब उसी का ख्याल रखना है। तानिया अकेली ही शहर को छोड़कर निकलती है। ट्रेन के प्लेटफॉर्म पर नासिर तानिया को देख लेता है। वो उसे जाते हुए देखकर रोकने की कोशिश करता है, चिल्लाकर उसकी तरफ भागता है, लेकिन तानिया ट्रेन में बैठकर चली जाती है। फिल्म के अंत में Launderette में Omar Johnny के घावों को पानी से धोकर उन पर दवा लगाता है। उसी सिंक में पानी से दोनों खेलने लगते हैं। दोनों के बीच फिर से रोमांस शुरू हो चुका है। ये मैसेज देते हुए फिल्म खत्म होती है। तो ये थी फिल्म My Beautiful Laundrette की समरी। होप आप सबको ये स्टोरी समझ में आ गई होगी। In case you have any questions you can write in to me. आप मुझे मैसेजेस कर सकते हैं and I would love to answer them. और आपको किसी और विषय पर अगर वीडियोस चाहिए तो हमें ज़रूर बताइए। Till then, please subscribe the channel and take care. Bye bye.